नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
यदि ए तथा ए के कार्तीय गुणन में अवयवों की संख्या 9 है और ए क्रॉस ए के दो अवयव आपको दिए गए हों, एक ये तथा दूसरा ये, ठीक है? तो सबसे पहले आप मुझे ये बताइए कि यहाँ पर समुच्चय ए क्या होगा? बताइए समुच्चय ए क्या होगा? तो यहाँ पर ए तथा ए के कार्तीय गुणन में पहले हम बात करेंगे इस अवयव की, ये है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि जो माइनस वन है वो ए में है, तो आप यहाँ पर लिख दीजिए। जो जीरो है वो भी ए में ही होगा, क्योंकि आप देख सकते हैं जो कार्तीय गुणन है ये ए का ए के साथ ही है, तो जीरो भी यहाँ पर आ जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आई? अब देखिए, अब यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर जीरो वन यानी कि जो ये अवयव है ये भी कहाँ है, ए तथा ए के कार्तीय गुणन में है, है ना। अब जीरो तो हम ऑलरेडी लिख चुके हैं, तो हम रिपीट तो इसे करेंगे नहीं। बचा यहाँ पर वन, तो आप लिखेंगे वन। अब यहाँ पर आपको ए जो है इसमें कितने अवयव हैं, इसकी संख्या तो दी ही नहीं है। आप इसे कैसे पता लगाएंगे, इसमें क्या होगा बताइए। तो देखिए, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर जो ये है यानी कि कार्तीय गुणन के अवयवों की संख्या, इसे हम किस प्रकार से लिख सकते हैं? देखिए, इसे हम लिख सकते हैं एन ए, यानी कि ए समुच्चय के अवयवों की संख्या गुणा ए समुच्चय के अवयवों की संख्या, है ना। और ये कितना है, ये आप देख सकते हैं नौ के बराबर है।
यानी कि यहाँ पर क्या रहा होगा? तीन और तीन, यानी कि तीन गुणा तीन हो गया नौ। इसका अर्थ है कि ए में जो अवयव हैं वो तीन होंगे। तो आपने यहाँ पर ए समुच्चय ज्ञात कर लिया क्या है। अब यदि मेरा दूसरा प्रश्न आपसे यह है कि आप मुझे बताइए कि ए क्रॉस ए यानी कि जो ये है कार्तीय गुणन, इसमें कौन कौन से अवयव आएँगे? तो कैसे करेंगे इसे? चलिए एक काम करते हैं, हम यहाँ पर ए को दो बार लिख देते हैं, ठीक है? इससे आपको थोड़ी सी सहूलियत लगेगी। तो यहाँ पर मैंने ये ए को लिख दिया। अब आप क्या करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले आप इस माइनस वन को लीजिए और इन तीनों के साथ लिख दीजिए, यानी कि इस प्रकार से माइनस वन और यहाँ का माइनस वन, उसके बाद यहाँ का माइनस वन और यहाँ का ज़ीरो, उसके बाद यहाँ का माइनस वन और यहाँ का वन। तो ये तीन अवयव आ गए ए तथा ए के कार्तीय गुणन से जो समुच्चय मिला उसके। इसी प्रकार से आप क्या करेंगे, अब आप यहाँ पर ज़ीरो को लीजिए, ठीक है? तो ज़ीरो को फिक्स कर दीजिए और फिर ये बाकी तीन जो अवयव हैं इन्हें यहाँ पर लिखिए कुछ इस प्रकार से, ज़ीरो माइनस वन, फिर ज़ीरो ज़ीरो और उसके बाद क्या आएगा? बिल्कुल सही, ज़ीरो वन, ठीक है? इसी प्रकार से आप यहाँ पर वन के साथ कीजिए तो एक बार आ जाएगा वन माइनस वन, एक बार आ जाएगा वन ज़ीरो और एक बार आ जाएगा वन वन, है ना? तो ये क्या आ गया? ये यहाँ पर ए क्रॉस ए आपने निकाल दिया। क्या इतनी बात समझ में आई?